BILLU BARBER Hindi movie समीक्षा। Billu, जिसे पहले BILLU BARBER के नाम से जाना जाता था, 2009 की हिंदी कॉमेडी ड्रामा film है जो PRIYADARSHAN द्वारा निर्देशित, Red Chillies Entertainment द्वारा निर्मित और Eros International द्वारा वितरित है। 2007 की Malayalam film Kadha Parayumbol का एक आधिकारिक रूपांतरण, जिसे Mushtaq Shiekh और Manisha Korde द्वारा अनुवादित किया गया है। इसमें IRFAN KHAN मुख्य भूमिका में हैं, SHAH Rukh Khan और LARA DUTTA मुख्य भूमिकाओं में हैं और सहायक कलाकारों की टोली है। करीना कपूर, PRIYANK CHOPRA और DEEPIKA PADUKONE गानों में विशेष भूमिका निभाते हैं। यह film 13 फरवरी 2009 को दुनिया भर में रिलीज हुई थी। यह सुदामा और कृष्ण की कहानी का पुनर्कथन भी है। यह film 2009 हवाई अंतर्राष्ट्रीय film महोत्सव में प्रदर्शित की गई थी। Billu एक गरीब नाई है जो अपनी पत्नी बिंदिया और अपने दो बच्चों गुंजा और रौनक के साथ बुदबुदा गांव में रहता है। वह अपने करीबी दोस्त बुदबुदिया और नौबत चाचा के साथ भी समय बिताते हैं। बॉलीवुड सुपरस्टार SHAH RUKH Khan एक film की शूटिंग के लिए गांव आने तक Billu एक घटनाहीन जीवन जीता है। Billu ने अपने परिवार को बताया था कि वह साहिर को पहले से जानता है, लेकिन उसने कभी यह नहीं बताया कि वह साहिर को कैसे जानता है। जब उसके बच्चे स्टार के साथ अपने पिता की दोस्ती के बारे में बात करते हैं तो बात पूरे गांव में फैल जाती है। वस्तुतः रातों रात Billu, जो पहले अपनी नीच स्थिति के कारण अधिकांश लोगों द्वारा तिरस्कृत किया गया था, ध्यान का केंद्र बन जाता है। जिन लोगों ने एक सप्ताह पहले ही उन्हें ठुकरा दिया था वे अब उन्हें अपना करीबी दोस्त बताते हैं ताकि वह उन्हें साहिर से मिलवा दें। Billu ने मना कर दिया और दोस्ती को महत्व नहीं दिया। फिर भी शक्तिशाली व्यवसायी साहूकार दामचंद साहिर से मिलने की मांग करता है और ऐसी मुलाकात हासिल करने के लिए Billu को महंगे उपहार देता है। जब Billu गांव के लोगों को साहिर से मिलवाने में लगातार असफल होता है तो उसकी स्थिति एक बार फिर बदल जाती है। उस पर अपनी दोस्ती के बारे में झूठ बोलने का आरोप लगाया गया और हर कोई, जिसमें उसकी पत्नी और बच्चे भी शामिल हैं, उसके चरित्र और निष्ठा पर संदेह करने लगे। खुद का बचाव करने के बजाय Billu अपनी और साहिर की दोस्ती की प्रकृति के बारे में चुप रहता है।
गांव में साहिर के आखिरी दिन सितारा गुंजा और रौनक के स्कूल समारोह में बोलता है। वह बच्चों को अपने गरीबी भरे बचपन के बारे में बताता है, जब उसके पास BILLU नाम के एक अन्य युवा लड़के के साथ दोस्ती के विशेष बंधन के अलावा कुछ नहीं था। यह BILLU ही था जिसने साहिर की देखभाल की थी और अंततः उसे अपनी सोने की बाली देकर मुंबई जाने में मदद की थी, जहां साहिर एक स्टार बन गया था। BILLU, जो कार्यक्रम के पीछे खड़ा है, बातचीत के दौरान साहिर को बताए बिना चला जाता है कि वह वहां है। हालांकि शहरवासियों को BILLU को बहिष्कृत करने में अपनी गलती का एहसास होता है, वे साहिर को BILLU के घर ले जाते हैं। BILLU के बच्चे घर आते हैं और अपने पिता से उन्हें हुई परेशानी के लिए माफी मांगते हैं। अचानक साहिर अपने सबसे अच्छे दोस्त से मिलते हुए BILLU के घर में प्रवेश करता है। वे एक दूसरे को गले लगाते हैं, जिसे पूरा गांव और BILLU का परिवार खुशी से देखता है। अंत में साहिर को एक और शूटिंग के लिए जाना होगा, लेकिन वादा करता है कि उसकी और BILLU की दोस्ती फिर से कायम है और दोस्त बनी रहेगी।